नमस्ते, मैं राजविंदर और आज मैं बात करूंगा कि मैं अपनी IBS कैसे मैनेज करता हूँ। ज़्यादातर जो जिन लोगों को एंग्जाइटी का कुछ इशू होता है तो उनको IBS हो जाता है, क्योंकि हमारा जो माइंड है, ब्रेन है, वो हमारे पेट से, गट से कनेक्टेड होता है। तो there is a mind gut connection. तो दैट इज़ वाई जो जिन लोगों को ओसीडी होता है या एंग्जाइटी इश्यूज होती है, उनका जो पेट है वो ख़राब हो जाता है। आपने खुद देखा होगा कि अगर एग्ज़ाम से पहले जब आप जाते हो एग्ज़ाम देने के लिए तो आपका पे, आपके पेट में गुड़गुड़ वगैरह होने लग जाता है, तो वो पेट खराब हो जाता है। तो आज मैं बात करूंगा कि IBS जो है वो मैं, मुझे जो IBS है वो मैं कैसे मैनेज करता हूँ डे अपनी डेली लेवल पे। तो जो IBS का फुल फॉर्म है वो है irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन का जो एक डिसीज़ है, उसमें क्या होता है कि जो लार्ज इंटेस्टाइन है हमारी, जिसमें यहाँ पे जो खाना पचता है वहाँ से फिर वो एक्सक्रीटरी मूवमेंट, बॉल मूवमेंट जो है वो निकलता है, स्टूल निकलता है हमारी बॉडी से। तो जो लार्ज इंटेस्टाइन क्या होती है कि उसकी जो मसल्स है वो मूव करती है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करती है और एक्सपैंड करती है कि वो खाना आगे बढ़े उसमें। बट IBS में क्या होता है, वो मूवमेंट ना या तो ज़्यादा फास्ट हो जाती है या तो ज़्यादा स्लो। जब फास्ट हो जाती है तो खाना क्या होता है, ठीक से डाइजेस्ट नहीं होता, जल्दी जल्दी निकल जाता है, तो डायरिया हो जाता है, लूज मोशन। और अगर वो स्लो हो जाती है मूवमेंट तो कॉन्स्टिपेशन होता है, टॉयलेट ही नहीं आती। तो जो IBS D या IBS C, ये दोनों कई लोगों को सी होता है, कई लोगों को डी होता है, और कई जो अनफॉर्चुनेट लोग होते हैं उनको दोनों ही होता है। मुझे क्या था, मुझे डी था, डायरिया, लूज लूज मोशन वाला अभी भी है, बट वो मैनेज किया हुआ है मैंने। तो IBS के जो सिम्टम्स है वो है कि पेट में दर्द होने लगता है, गैस होती है, ब्लोटिंग होती है, क्रैम्प्स होते हैं, मरोड़े जो बोलते हैं। तो ये जो पेट में दर्द होता है वो मुझे तो लोअर पेट में दर्द होता था, लोअर लेफ्ट में। तो यही जो मुझे जो दर्द होता था शुरू में मुझे लगा कि किडनी स्टोन है, तो मैं तो किडनी स्टोन की ही दवाई लेने लग गया था और उसके ऊपर फोकस करने लग गया था। पर फिर मुझे बाद में पता चला कि ये किडनी स्टोन नहीं है, ये मेरा मतलब ये IBS है। एक जो सबसे बड़ी निशानी होती है IBS की कि जो आपका पेट में दर्द होता है वो अगर आपको जब टॉयलेट आ जाए तो वो दर्द ठीक हो जाता है, या गैस अगर निकल जाए आपके पेट से तो दर्द ठीक हो जाता है। किडनी स्टोन का दर्द ऐसे ठीक नहीं होता है। IBS में भी काफ़ी पेन होता है, तो बहुत ही ये दर्दनाक बीमारी तो है और ये इसका कुछ इलाज नहीं है, तो लोगों को ज़िंदगी भर उसको रहना पड़ता है। IBS अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो शुरू में आपको मेडिसिन वगैरह देंगे, बट वो क्या है कि मेडिसिन रोक दोगे तो वो वापस हो जाता है। इसको आपको लाइफस्टाइल आपके चेंज करने पड़ेंगे, डाइट वगैरह चेंज करना पड़ेगा। ज़्यादातर जो डॉक्टर क्या करते हैं, IBS जब डायग्नोस करते हैं तो वो एक्सक्लूजन मेथड से करते हैं। वो वो पहले देखते हैं कि अल्सर तो नहीं है, कुछ और बीमारी तो नहीं है, कोलोन कैंसर वगैरह ये सब चीज़ें देखते हैं। अगर वो ना हो तब वो IBS बोलते हैं। तो IBS is जो उसका डायग्नोसिस होता है वो एक्सक्लूजन डायग्नोसिस होता है कि कोई और बीमारी नहीं मिली तो हम तो इसके लिए हम समझ रहे हैं कि वो IBS है। जो IBS में ब्लड नहीं आता स्टूल में, आपकी टॉयलेट में ब्लड नहीं आता है। अगर ब्लड आ रहा है तो आपको आईबीडी हो सकता है या कोई और बीमारी भी हो सकती है। IBD is irritable bowel disease. जो और एक और जो लोगों को डाउट होता है कि IBS से आगे कोलोन कैंसर, जैसे रिसर्च ने बताया कि नहीं होता है। IBS जो है वो वैसे ही रहता है, पूरी ज़िंदगी आप मैनेज उसे कर सकते हो। ज़्यादातर लोगों का इतना एक्सट्रीम नहीं होता है, तो आप खाना पीना अगर ठीक ठीक से आप खाओगे तो वो मैनेज हो जाएगा। अभी जो IBS में मैंने कैसे मैनेज किया है, एक तो मैंने अपने लाइफ में डाइटरी काफ़ी चेंज की है। जो चीज़ें, एक होती है FODMAP डाइट। FODMAP का फुल फॉर्म है fermentable oligosaccharide, disaccharide, monosaccharide and polyols. ये चार तरह के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हमारी जो बॉडी, जो लार्ज इंटेस्टाइन में ना ठीक से वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं, तो इसके लिए IBS वालों को वो आ, नहीं खाने चाहिए। फॉर एग्जांपल जिंजर हो गया, गार्लिक हो गया, वो हाई FODMAP डाइट्स फूड है जिसमें वो ये कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है, तो आपको ये नहीं खाने चाहिए। उसके बाद फिर वीट हो गया, वीट भी लोगों को प्रॉब्लम करता है, मुझे एप्पल भी करता है। एक तो क्वांटिटी और भी होता है, एप्पल मैं कम खाऊं तो कुछ नहीं होता, पर एप्पल ज़्यादा खाऊंगा तो हो सकता है। उसके बाद जो लो FODMAP डाइट है, जो अच्छा है, जो मैं अपनी डाइट में काफ़ी खाता हूँ, वो है राइस हो गया, कर्ड हो गया। अगर मैं तो वेजिटेरियन हूँ, पर अगर जो लोग नॉन वेजिटेरियन है वो खा सकते हैं चिकन, एग, उसमें वो भी लो FODMAP है। उसके बाद आप ज्वार खा सकते हैं। राइस की तो मैं राइस के आटे की रोटी भी खा लेता हूँ। उसके बाद फिर दही काफ़ी खाइए, दही, लस्सी, ग्रीन जो एपिगामिया वगैरह मिलता है वो आप खा सकते हो। उसके बाद आप मतलब मैं जैसे बीच में मखाने वगैरह खा लेता हूँ, पीनट बटर, पीनट्स भी इतना नहीं करते हैं। जैसे जो ड्राई फ्रूट्स है आप ज़्यादा मत खाइए, बट मैंने देखा है कि पीनट बटर मैं खाता हूँ तो उससे मेरा पेट खराब नहीं होता है। उसके बाद आप डार्क चॉकलेट खा सकते हैं। वो डार्क चॉकलेट जो है वो हमारे मन को भी थोड़ा सही रखता है। जैसे मैंने बताया कि ये स्ट्रेस की वजह से ज़्यादातर लोग कहते हैं कि होता है, एंग्जाइटी की वजह से, तो आप अगर डार्क चॉकलेट खाएंगे तो भी मन थोड़ा सही रहेगा। साथ में इस फूड फूड चेंजेस के साथ साथ आपको थोड़े अपने लाइफ में एक्सरसाइज चेंजेस भी करने होंगे, जैसे कि वॉक आप करो, हर दिन वॉक करो, एक्सरसाइज करो, ठीक है, मेडिटेशन कर सकते हो। मेडिटेशन से आपका जो स्ट्रेस है वो मेंटेन रहेगा, कम हो जाएगा, सॉरी, तो जो स्ट्रेस है वो कम हो जाएगा, आप उसको रेगुलेट कर सकते हो स्ट्रेस को, तो ये बहुत ज़रूरी है। FODMAP के जो भी सारे जो मेन मेन फूड्स है उसका मैं लिस्ट स्क्रीन पर डाल दूंगा, तो आप वो देख सकते हैं। उसके बाद आप थोड़ी बुक्स भी पढ़ सकते हैं IBS के बारे में। एक है आ, फास्ट ट्रैक डाइजेशन जो बुक है वो आप पढ़ सकते हैं IBS के बारे में। उस बुक में फिर लास्ट में चार्ट्स भी दिए हुए हैं खाने के कि आप क्या क्या खा सकते हो क्या क्या नहीं। इसमें थोड़े बहुत ऐसा होगा कि कई सारी बुक्स में कई खाने बोलते हैं वो खा सकते हैं और कई कई बुक्स में बोलते हैं कि नहीं ये खाना नहीं खा सकते। व्हाट आई डू इज कि मैं मोस्टली FODMAP तो फॉलो करता हूँ, और जैसे मैंने ये IBS की बुक पढ़ी फास्ट ट्रैक डाइजेशन, उसको भी फॉलो करता हूँ। तो उन दोनों बुक में जो लिखा हुआ है कि ये नहीं खाना, तो वो मैं तो बिल्कुल नहीं खाता। फॉर एग्जाम्पल दोनों में लिखा है कि जिंजर गार्लिक नहीं खाना चाहिए, अदरक और लहसुन, तो मैं नहीं खाता अदरक लहसुन। बट जैसे एक में लिखा है कि आप एप्पल खा सकते हैं, एक में नहीं लिखा है कि एप्पल नहीं खा सकते, तो मैं थोड़ा एप्पल खा लेता हूँ। तो जैसे मुझे नाशपाती मैं नहीं खा पाता, नाशपाती में ज़्यादा खाता हूँ तो मेरा पेट खराब हो जाता है। तो आप ना एक डायरी भी मेंटेन करें, आप देखें कि कौन सा खाना मेरे लिए ख़राब है और कौन सा खाना मेरे लिए अच्छा, और उस हिसाब से आप अपनी फिर डाइट बना सकते हैं। देखिए ये हिट एंड ट्रायल है, आपको एक साइंटिस्ट की तरह रहना पड़ेगा कि अच्छा ये खाना मेरे लिए अच्छा नहीं है, ये खाना मेरे लिए अच्छा है। वैसे आपको हिट एंड ट्रायल करके अपनी डाइट बनानी पड़ेगी, थोड़ा टाइम लगेगा बट ये IBS मैनेज हो सकता है। IBS की वजह से क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ख़राब हो जाती है, तो आई अंडरस्टैंड IBS को मेंटेन करना चाहिए। और हम ओसीडी पेशेंट्स, एंग्जाइटी पेशेंट्स थोड़े अनफॉर्चुनेट है कि हमें ओसीडी के साथ ये भी साथ में दहेज में मिल गई है ये बीमारी, तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट इसे हम मैनेज कर सकते हैं। आप और भी मतलब वीडियोस है यूट्यूब पे आप अच्छी तरह से डाइट के लिए, बट मैं आपको पूरी लिस्ट दे दूंगा, आप और भी इस पे रिसर्च करिए। बट मैंने जो आपको बताया है वो अगर आप अच्छी तरह से फॉलो करेंगे तो आपको आ, मतलब बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। तो आप आ, ऐसे ही आप रिसर्च करते रहिए, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप रिसर्च करें, उसे ठीक से समझिए, तभी आप एक बार नॉलेज मिली आपको तभी आपका फ़ायदा होगा। तभी इस चैनल का नाम Knowledge Liberates है कि नॉलेज से ही आपको आज़ादी मिलेगी, मन की, तन की, ठीक है। तो आप वो करिए एंड uh, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video till the end. Life में कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी परेशानी हो, कीप फाइटिंग।